अगर आप भी अपने जड़ते तूटते रूखे बेजन बालों से परेशान हैं बालों की ग्रोथ नहीं हो रही बालों की ग्रोथ को दो गुना तेजी से बढ़ाना चाहते हैं बालों को सिल्की साइनी स्मूद करना चाहते हैं साथी बालों को रीग्रोथ करना चाहते हैं तो बालों में एक अलगी चमक देखने को मिलेगी साथ ही आपकी हेर रीग्रोथ करेंगे हेर फॉल कंट्रॉल होगा हेर जड़ से मजबूत होंगे तो फ्रेंड्स आपको वीडियो को एंड तक देखने हैं बिल्कुल भी स्कीप नहीं करना है अगर चैनल पर पहली बार आयो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे जो बटने से प्रेस करते हैं जिससे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सेगे मैं आपके लिए ऐसी अच्छे वीडियो बना कर लाती रहती हूं तो आपको लेना है चावल का माड ठीक है जब हम चावल को बॉल करती है उसका जो पानी होता है तो आपको वो ले लेना है यहां पर आपको अपने बालों की लेंथ के कौर्डिंग चावल का माड ले लेना है ठीक है चावल का जो माड होता है न वो बालों को मजबूत लंबा घना मोटा बनाता है साथी बालों को सिल्की सायनी करता है हेर फॉल को हली न L+, आपको यहाँ पे एक चम्मच के करीब लेनी है bak, ग्लासरी जो devenir डामिज हेर को रिप्वार करती हैं, जो रूखे बेजान बाल सही एंग हो तो बहुती पावरफुल होती है साथ ही स्क्लीन रखती है और सभाð को Really बाल के इपर जाना होगा विटामिϊन बness भी जो trumpet करता है काफी जैजी से इचकाफी करता है है फॉल्ओ को चमक हो जाती है उस चमक को वायापस लाता है बालोंHo चमकदार बनाता है तो इन सब कुल आपको अच्छे से Mix कर लेना है छोड़ देना है एक गहंते भाद आपको अपने बाल धूलेने हैं जो भी शैंपू आप यूज करते हो उससे हफ्टे में आपको इस रेमेडी का सर्फ एक बार यूज करना है ठीक है एक बार यूज कीजी हर उम्र का विक्ति यूज कर सकता है कितनी भी उमर हो आपकी घ्रल्स वोग सब यूज कर सकते हैं और इससे जो आपकी बाल है न इतनी तेजी से लंबी घनी मौटे होंगे फ्रेंड्स आप खुद हैरान रह जाओगे आपकी बाल लंबी घनी मौटे होंगे जड़ से मजबूत होंगे हेर सिलकी सायनी स्मूध होंगे तो आपको बहुत ही गजब का result मिलने वाला है आप एक बार इस रेमेडी को जरूर यूज कीजिए और हाँ मुझे जरूर कमेंट बाक्स मताना कहां कहां से आप मेरे वीडियो देखते हो ठीक है न तो वीडियो को लाइक शेर कमेंट करना बिलकुल नहीं भूलना है अपना फीड़बेक को जरूर शेयर करें